हरिः ओम। असतो मा सद्गमय, तमसो मा ज्योतिर्गमय, मृत्योर्मा अमृतं गमय। सर्वेभ्यः सादरं प्रणामाः। जय श्री कृष्ण। बृहदारण्यक उपनिषद का यह जो मंत्र असतो मा सद्गमय आज के दिवस बड़ा ही सार्थक मालूम पड़ता है, क्योंकि आज का दिवस है दीपावली। दियों का यह दिवस है, प्रकाश का यह दिवस है और हमारे वेद के उपदेश असतो मा सद्गमया, इसमें यही कहा गया है कि असत से हम सत की ओर आगे बढ़े। तमसो मा ज्योतिर्गमया, अंधकार से हम प्रकाश की ओर आगे बढ़े। जीवन की शुरुआत अंधकार से ही तो होती, और यहाँ पे अंधकार और प्रकाश को हमें स्थूल दृष्टि से नहीं बल्कि सूक्ष्म दृष्टि से देखना है। अंधकार अज्ञान का ही स्वरूप है और प्रकाश ज्ञान का स्वरूप है। तो हमारे वेद, हमारी वैदिक संस्कृति हमें उपदेश देती है कि आप अज्ञान अंधकार से ज्ञान रूपी प्रकाश की ओर गति करें, आपका जीवन प्रकाशमय या फिर ज्ञान प्रकाशमय बने। तो आज वैसा ही त्योहार है जिसे हम दीपावली कहते हैं। दीपावली से हमें यही बोध लेना है कि हमारा अज्ञान दूर हो, अज्ञान के जितने जितने तत्व है वे सारे तत्व नाश को प्राप्त करें और हमारे जीवन में ज्ञान का सूर्योदय हो। ऐसा दिव्य यह त्योहार है। विशेषतः पौराणिक कथाओं के संदर्भ में नरकासुर का वध कर कर जब भगवान कृष्ण नगर में आए तो सभी जगह दिए जलाए गए और उत्सव मनाया गया, इसीलिए इस त्योहार को दीपावली त्योहार कहा जाता है। और तो और कथाओं के माध्यम से यह भी ज्ञान प्राप्त होता है कि आज ही के दिन रघुनाथ जी रावण पर विजय प्राप्त करके अयोध्या में वापस आए, अपने घर में वापस आए। तो हमारा भी अज्ञान रूपी रावण है, उसका प्रभु रघुनाथ, ज्ञान रूपी प्रभु रघुनाथ हमारे अज्ञान रूपी रावण का नाश करे और हमारे जीवन को दिव्य गति प्रदान करे। यह भी उपदेश हमें आज के दिवस से प्राप्त होता है। तो ऐसे दिव्य त्योहार की, जो कि प्रकाश का त्योहार है, हमारी संस्कृति का बोधक है, ऐसे दिव्य त्योहार की श्री सांदीपनि विद्या निकेतन पक्ष से आप सभी को ढेर सारी बधाइयाँ, शुभकामना।